तो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप न्यू फ़ोन यूज करते हो, आजकल के जितने भी नया फ़ोन आ रहे हैं तो यहाँ पे आपको Google Dialer का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि ऐप मिल जाता है। उसके अंदर आपको जब भी कॉल रिकॉर्ड करते हो तो जैसे ही कॉल रिकॉर्ड करते हो तो वहाँ पे एक पॉपअप आता है जो कि अगले बंदे को भी सुनाई देता है और आपको भी सुनाई देता है, जैसा कि मैं आपको सुना देता हूँ।
जियो ऐप डाउनलोड करें और आज ही आजमाएं।
This call is now being recorded. Call recording has now ended.
आप इसको कैसे बंद कर सकते हो, इसका सोल्यूशन मैं हंड्रेड परसेंट लेकर के आया हूँ, जिसको यूज करके आप बड़े आसानी से इस ऑप्शन को बंद कर सकते हो।
आपके अकाउंट
और आप जब भी कॉल रिकॉर्ड शुरू करोगे तो उस बंदे को भी सुनाई नहीं देगा, ना ही आपको भी सुनाई देगा, ठीक है। तो आप चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो ताकि उसको भी पता ना चल सके। तो चलिए गाइस, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। लेकिन गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यहाँ से एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि हमारे ऐसा इंटरेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, प्ले स्टोर पर चले जाना है। एक मात्र 200 या 300 के बी का एप्लीकेशन, बिल्कुल छोटा सा, आपको एक मिनट भी नहीं लगेगा डाउनलोड करने में। तो सिंपल सा आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में जाना है सर। तो सिंपली आपको प्ले स्टोर के सर्च बार में टाइप करना है टी टी एस एल ई और डबल एक्स, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन आ जाएगी। दो सौ आठ के बी का है, तो यहाँ पे मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं इस एप्लीकेशन को। तो यहाँ पे बहुत ही जल्दी ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइज यहाँ पे आपको सिंपली करना क्या है कि सेटिंग के अंदर चले जाना है। तो सेटिंग के अंदर जाने के बाद गाइज यहाँ पे सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे आपको लिखना है स्पीच, एस पी डबल ई, ठीक है, और यहाँ पे सी एच लिखना है और यहाँ से सर्च कर देना है, ठीक है। तो सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, जैसे कि हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पे टेक्स्ट टू स्पीच, इस पर आपको क्लिक करके रखना है। क्लिक करके रखने के बाद गाइज यहाँ पे आपको एक प्रेफरेड इंजन का ऑप्शन, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करके रखना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको speech service by the Google पे क्लिक होगा। तो आपको सिंपली नीचे वाले पे जो एप्लीकेशन डाउनलोड किया था, ये वाला एप्लीकेशन आपके अंदर एक नया ऑप्शन प्रोवाइड कर देता है जिसको आप फ्री में यूज कर सकते हो। और यहाँ पे गूगल जो वॉइस करता है वो यहाँ पे आपको नहीं बताएगा। तो यहाँ पे इस सेटिंग पे क्लिक करके और यहाँ से ओके कर देना है। बस यहाँ से ओके करने के बाद गाइज यहाँ से आपको बैक आ जाना,
फ़ोन डायलर पे क्लिक करके रखना है।
यहाँ पे क्लिक करके रखना है और यहाँ से आपको ऐप इन्फो पे जाना है। ऐप इन्फो पे जाने के बाद गाइज यहाँ पे आपको एक मिलेगा स्टोरेज का ऑप्शन, सिंपली आपको स्टोरेज पे जाना है और यहाँ से एक क्लियर डाटा कर देना है इसका। तो यहाँ से मैंने क्लियर डाटा कर दिया, यहाँ से मैंने बैक आ गया और यहाँ से डायलर को ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद गाइज यहाँ से फिर से मैं डायल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं डायल कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं डायल किया और डायल करने के बाद आपके सामने मैं सुना देता हूँ कि रिकॉर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है कि नहीं और वॉइस दे रहा है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ से मैं स्पीकर को ऑन कर लेता हूँ।
के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना।
हम जानते हैं कि आप इंटरनेट सेवाओं का उपयोग करते हुए
जैसे गाइज आपने सुना, यहाँ पे कोई भी वॉइस नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे फिर से मैं स्पीकर को ऑन कर देता हूँ और यहाँ से आपको सुनाता हूँ।
समस्या है और अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगी। हम इसे जल्द से जल्द ठीक करने के लिए काम कर रहे हैं।
जैसे गाइज आप सुन रहे हैं कि यहाँ पे बिल्कुल भी वॉइस नहीं आ रही है। तो इस प्रकार से इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं और ऑन करने के बाद गाइज आप बिल्कुल आसानी से किसी का भी कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसको पता नहीं चलेगा, ठीक है। इसके पहले जो सेटिंग आपने किया था उसमें आपको जो भी सेटिंग था वो नॉर्मल था और आपको जब भी रिकॉर्ड करते थे तो वॉइस उसको भी सुनाई देता था, आपको भी सुनाई देता था, ताकि अगले बंदों को भी पता चल जाता था कि कोई कॉल रिकॉर्ड कर रहा है। लेकिन इस ट्रिक को आप यूज करोगे तो आप बिल्कुल किसी को पता नहीं लगने दोगे और आप कॉल रिकॉर्ड आराम से कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए।